Guru Purnima हमारे तांत्रिक ट्रेडिशन में कैसे चेंज हुई है, सौ साल पहले कैसी थी, पचास साल पहले और आज की डेट में कैसे हुई है, और तांत्रिक गुरु पूर्णिमा और दूसरी गुरु पूर्णिमा में कोई डिफरेंस है?
चंद्रेश, मुझे बहुत खुशी हुई, तूने बहुत गहरा सवाल पूछा। वास्तव में तंत्र पूजा में, वेदोक्त पूजा में और पुराणोक्त पूजा में क्या फ़र्क है, इसके ऊपर बहुत कुछ कहा जा सकता है। गुरु पूर्णिमा Guru Purnima हर्ष का पर्व है और Guru Purnima परंपरा निभाने का पर्व नहीं है। ये परंपरा से आगे गुरु के साथ आत्मसात होने का पर्व है, ये गुरुमय होने का पर्व है। गुरु को समझना बेटा बड़ा कठिन काम है, उसको नहीं समझा जा सकता। हम जिस वातावरण में बड़े हुए, आप भी हुए हो, कभी-कभी ऐसा लगता है गुरु का बड़ा सा आश्रम हो, बड़ा तामझाम हो, बहुत सी गाड़ियां हों, हजारों लाखों शिष्यां हों, तो वो गुरु बहुत बड़े होंगे। कभी ऐसा लगता है कि गुरु की वेशभूषा, बड़ा तिलक हो, साज धाज बड़ी हो, वो गुरु बड़े होंगे। कभी लगता ऐसे गुरु आंख उठा के देखें तो कुछ कायाकल्प हो जाए, वो गुरु बड़े होंगे। कभी ऐसा लगता है कि एक महापुरुष किसी कोने में छिपा भगवान से बात कर रहा हो, वो बड़े होंगे। इतने सालों में क्या हुआ, आपने एक बात कही, मेरे मुश्किल हो रही कहने में। गुरुइज्म, भक्ति कहीं कहीं पे, सब जगह नहीं, मुझे क्षमा करें गुरुजन, भक्त लोग भी क्षमा करें, कहीं कहीं भक्ति मार्ग दर्शन की बजाय पथ भ्रष्टक बन गई। कभी कभी ऐसी स्थितियां आ गईं कि एक guru थे, उन्होंने एक परंपरा चलाई, साधना बढ़ाई, वो चले गए। उसके बाद हमने उनकी पूरी परंपरा को ही चेंज कर दिया, उनके रास्ते को ही चेंज कर दिया। कहीं कहीं पे कितने व्यक्तियों ने ग्रंथों का अपने ढंग से ट्रांसलेशन किया, व्याख्या की, व्यक्ति और भटक गया। वास्तव में पचास साल में देखते देखते बहुत बड़ी चेंज हुई है। मैं पचास साल की बात करता हूँ। पचास साल पहले Guru Purnima के लिए अपने guru चरणों में, उनके निवास पे, उनके स्थान पे जाना पड़ता था। आज ऑनलाइन घर बैठे आपको दर्शन हो जाते हैं। कोविड के बाद से जे और ज़्यादा हो गया। दोस्तों, guru के चरणों में जाना कैसे है, ये बहुत बड़ी बात है। हाँ, आप जाते हो और आप, मैं कहता हूँ, खाली लौट आते हो। आप मंदिर जाते हो, मंदिर से भी लौट आते हो। दो तीन कारण हैं। एक तो आप खाली होते नहीं जब जाते हैं, आप खाली नहीं होते तो भर भी नहीं पाते हो। कभी-कभी ऐसी चीज़ों से भर जाते हो जिनकी चीज़ों की आपको ज़रूरत नहीं होती है। जैसे guru चरणों में भी जाएं, आप किसी शक्तिपीठ पे जाएं, किसी ज्योतिर्लिंग पे जाएं, किसी तीर्थ स्थान पे जाएं, मिनिमम से मिनिमम आपको आधा घंटा चालीस मिनट बैठ करके प्रार्थना करनी चाहिए अकेले में, क्योंकि स्थान बल का अपना महत्व होता है। आपको कहीं पे भी किसी भी कोने में जगह मिले, आंख बंद करें, इस जगह पे जिस शक्ति पे गए हो उनका ध्यान करें, ध्यान करके उनका आवाहन करें, उनसे बात करें। आप हैरान होंगे, धीरे धीरे आप उनसे बात कर पाएंगे, आप उनको सब कुछ कह पाएंगे जो चाहते हो, वो सुनेंगे भी आपकी बात को और आपको उस बात का समाधान भी देंगे। पर आप ये मान के जाएं कि जहां से आपको सब कुछ मिल जाएगा। और आप तो दोस्तों निश्चित भी नहीं करते कि जाना कहाँ है, आपको चाहिए क्या। आप लोग दर्शन करने जाते हो, मान लीजिए हिमाचल में दर्शन करने गए, माँ के चरणों में गए। हिमाचल में बहुत से शक्तिपीठ हैं, पर श्री चिंतपूर्णी जी, माँ ज्वालामुखी जी, ब्रजेश्वरी देवी माँ कांगड़े वाली, माँ बगलामुखी जी, माँ चामुंडा जी, सब साथ साथ में हैं। माँ नैना देवी जी। आप आराम से जाएंगे तो आपको दो दिन चाहिए, पर लोग कहते हैं मैं तो एक ही दिन में दर्शन करके आ गया। दर्शन करके आ सकते हो पर लेके कुछ नहीं आओगे, हाजिरी लग जाएगी, क्योंकि माँ आपको देने वाली होगी तब तक तो आप चले जाएंगे। और आपको चाहिए क्या आपको ये भी नहीं पता। तो आप चाहते क्या हो, आपकी इच्छा क्या है, आपका एम क्या है, आपका गोल क्या है। आप फ्लाइट में बैठ गए, एयरपोर्ट पे चले गए, अभी तो बिना टिकट के जाने भी नहीं देते। आपने फ्लाइट कहाँ की लेनी है जब तक उसकी पता नहीं होगा आपको, तो कैसे आप फ्लाइट में बैठ नहीं पाओगे ना बेटा। आप ट्रेन में कैसे बैठोगे जब तक पता नहीं होगा जाना कहाँ है। बस में कैसे बैठोगे, गाड़ी में कैसे बैठोगे। तो मैं एक प्रार्थना करता हूँ कि Guru Purnima से पहले पहले ये आप सोच लो कि आपको चाहिए क्या, आपको जाना कहाँ, और वही चीज़ अपने guru के आगे प्रार्थना करें, वो बात बन जाएगी। आप guru से ही पूछते हैं महाराज कृपा करो कृपा करो, उनको खुद पता नहीं क्या कृपा करें, क्योंकि जब घर से चले थे कोई और कृपा चाहिए थी, रास्ते में आए कोई और कृपा चाहिए थी, guru के पास आए तो आपको पुराना दोस्त मिल गया, फिर लगता मुझे तो इसके आगे जाना, ये कैसे छोटा होगा, और आप वही फिर कह देते हो। तो मेरी प्रार्थना को सुने कि कैसे क्या चाहिए, क्या चाहते हैं, और तंत्र Guru Purnima ही सबसे बड़ी Guru Purnima है। तंत्र सीधी बात, स्ट्रेट बात, तंत्र ना इधर की ना उधर की, सीधा ऊपर वाले के साथ कनेक्शन। उसको कहते हैं भैया जो चाहिए मुझे पहले दे दे, बाद में तेरी बात करेंगे। फिर वो देता है, फिर चाहिए दे दे, फिर आगे बात करेंगे, फिर चाहिए, फिर आते हैं हम, मुझे कुछ नहीं चाहिए अभी, दे दिया तूने सब कुछ, मैं तेरे चरणों में, मैं तेरे साथ एक हो गया। फिर बात खत्म हो जाती है। तंत्र Guru Purnima में guru शक्तिपात करता है। तंत्र Guru Purnima में guru कायाकल्प कर देता है। तंत्र Guru Purnima में guru आपकी किस्मत चेंज कर देता है। तंत्र Guru Purnima में guru अपने मालिक के साथ झगड़ा करता है अपने शिष्या के लिए। तंत्र Guru Purnima में guru भगवान के साथ झगड़ा करता है कि मेरा बच्चा आया, इसको दे दे तू जो चाहिए, उसके लिए खिलौना है, वो guru कृपा कर देता है। तंत्र गुरु Guru Purnima प्रैक्टिकल, ऐसी ऐसी स्थितियां हुई। तंत्र Guru Purnima में शिष्य गया guru के पास, वो आया ही नहीं। कहते guru मुझे नहीं जाना, गुरुदेव मैं आपका हो गया, मुझे नहीं जाना। और बहुत कुछ कहा जा सकता है, पर तंत्र की एक अपनी स्थिति है। मैं तंत्र का विद्यार्थी हूँ। तंत्र में इम्पॉसिबल नाम का शब्द नहीं है दोस्तों। किस भले की बात हो, आपके भले की बात हो, तंत्र कभी हारता नहीं है। तंत्र जो आप हो उसको पूर्ण रूप से स्वीकार करता है। तंत्र पूरे ब्रह्मांड को स्वीकार करता है। तंत्र कहता है, तंत्र की बात है कि फूल को स्वीकार कर रहे हो तो कांटों को कहाँ छोड़ोगे। तंत्र प्यार की भाषा है। तंत्र व्यक्ति के भले का नाम है। तंत्र ने सदा कोशिश की कि आप कैसे सुखी हो। तो वेदों वेदोक्त पूजा अपनी जगह बहुत अच्छी है, बड़ी प्रबल है, पर आप जिस युग में जी रहे हो, जैसे चंद्रेश ने क्वेश्चन किया 2023 में, जिस युग में जी रहे हैं इसमें तंत्र की बहुत आवश्यकता है और तंत्र के साथ साथ देवी शक्ति की बहुत आवश्यकता है। तो मैं आ, आगे कोशिश करूंगा कि दश महाविद्या के बारे और जो देवी शक्तियां हैं कुछ ना कुछ आपको धीरे धीरे कहना शुरू करूं जो मुझे उनके अनुभव हुए हैं, ताकि आपके काम आ पाएं।